और बड़ी खबर मुंबई एइपोर्ट पर DRI को बड़ी कामयाभी हासिल हुई है DRI ने दुबई से आ रहे यात्री के पास से 8 किलो से जियादा के गोल्ड का पाउडर बरामत किया है जिसकी कीमत 4.5 करोड रुपे बताई जा रही है पताया गया कि आरोपी आत्री अपने अंडर गामिंस में गोल्ड का पाउडर छिपा कर ला रहा था जिदर पाकिस्तान के कई सांसदू पर बड़ी कारवाई की गई चुनाव आयोग की तरफ से सांसदू और विधायकों को 16 जनवरी तक संपत्ती का ब्योरा देने के लिए कहा गया था लेकिन इन लोगों ने संपत्ती का ब्योरा समय पर नहीं दिया जिसके बाद चुनाव आयोग में ये कारवाई की उदर बोपाल में गोट से पर बनी फिल्म के विरोध में कॉंग्रेस ने प्रदर्शन किया गांधी गोट से एक युद्ध नाम की ये फिल्म 26 जनवरी को सिनिमा घरू में रिलीज होगी चुना लगाने वाली कंपनी के आईपियो में निवेश करके पैसे के नुकसान से आप डर रहे हैं बेस्ट आईपियो निवेश करना चाहते हैं फ्रीडम आपको डाउनलोड करें आईपियो निवेश में एक्सपर्ट बनें जबकि निर्माताओं की दलील है कि फिल्म में नातुराम गोर्से का महिमा मंदन नहीं किया गया है दिल्ली के पास गाजयबाद में दिल्ली मेरट एक्सपर्स वेपर नियम तोड़ने पर बारी जुर्माना लगाया गया ट्राफिक पुलिस ने मोटर साइकल सवार का 20,000 रुपे का चालान काटा क्योंकि दिल्ली मेरट एक्सपर्स वेपर दो पहिया ती पहिया और ट्राक्टर ट्रॉली की एंट्री बैन है जिसके लिए बकाइदा नो एंट्री वाले साइन लगे हैं इसके बावजूद कई लोग नियम मानने को तैयार नहीं दिखे ट्राफिक पुलिस करीब 2,602 पहिया बाहनों के चालान काट चुकी है पर इस बीच खबर दिल्ली NCR के मौसम से जुड़ी हुई जिसकी रफ्तार 50 किलो मीटर प्रती घंटे की होगी मौसम विभाग के मुताबिक 21 से 25 जनवरी के बीच एक सक्रिय पश्चमी विशोग उत्तर पश्चिम भारत को प्रभावित कर सकता है इसकी वज़ा से हिमालई शेत्र में 21 जनवरी को बारिश या बरपारी शुरू होने का अनुमान है तो वही 21 और 24 जनवरी को दिल्ली, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्राखंड, पंजाब, हर्याना, उत्तर प्रदेश और उत्तरी राजिस्थान में अलग अलग जगहों पर ओला वरिश्थी का अनुमान जाहिर किया गया है परदर जोशिमट के बाद उत्राखंड की कर्ण प्रयाग में भी कई मकानों में दरारे आने से लोग दैशत में आ गए बताय जा रहा है कि वहाँ के एक इलाके में 69 परिवारों पर मकान गिरने का खत्रा मंडरा रहा है ऐसे में 8 परिवारों को दूसरी जगहों पर शिफ्ट किया जा चुका है क्यूंकि कर्ण प्रयाग में भी कई मकानों में दरारे पड़ गई है वहाँ से जो तस्वीरे सामने आई उनमें कई लोगों के मकानों की दिवारों से लेकर छटू पर काफी लंबी और चौड़ी दरारें देखने को मिली जिससे लोगों में दैशत पैदा हो गई उनने इसके लिए वहाँ के ड्रेनिज सिस्टेम और इलाके के नीचे की तरफ बनाई गई सबजी मंडी को कसूरवार ठेहराया पानी को निकलने के लिए बड़ी दिक्कत है वहार रहने वाली लोगों को डर है कि कन प्रयाग में भी हालात जोशीमर जैसा ना बन जाए क्योंकि वो वहाँ से दूसरी जगहों पर जाना नहीं चाहते